Hello everyone, Jai Hind. My name is Hamza Hasni and I welcome all of you to your channel Target with Alok. आज हम लोग सुपर टेट की एक नई और सुपर स्टार्टिंग करने जा रहे हैं। जिन लोगों ने भी अभी पिछले जो एग्जाम्स हुए थे टेट के, उनको क्वालिफाई किया है, उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है कि वो अपने प्रयासों से, अपनी तैयारियों से सुपर टेट को भी क्वालिफाई करें और हम इसमें मैक्सिमम जो योगदान कर सकेंगे वो करने के लिए इस चैनल पर डटे हैं। ओके, तो चलिए <clears throat> इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये दे दूं कि आप में से जो भी लोग सुपर टेट की तैयारी करना चाहते हैं, हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं, हमारी एंथुजियास्टिक टीम से जुड़ना चाहते हैं, बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर है उनके लिए। और वो सिंपल सा प्रोसीजर ये है कि वो हमें इस नंबर पर 9125423936 पर WhatsApp कर सकते हैं। और WhatsApp में आपको सिर्फ इतना सा मैसेज टाइप करना है, E N T R Y entry S U P E R super T E T TET, ठीक है, एंट्री सुपर टेट इतना लिख करके इस नंबर पर आपको WhatsApp भेज देना है, ठीक है। या इसके अलावा नीचे जो नंबर्स आपको दिख रहे होंगे रोलिंग में, उन नंबर्स पर आप कॉल भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं हमजा हसनी आप लोगों को इंग्लिश के लिए गाइड करूंगा और इंग्लिश को लेकर के मैं बहुत बेसिक से स्टार्ट करूंगा। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे हैं जो चाहते हैं कि मैं बेसिक से उन्हें सारी चीजें पढ़ाऊं और मुझे भी अच्छा लगता है क्योंकि आ, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि कहीं पढ़े हुए चीजों में से कुछ छूटा ना हो जो इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। इसलिए शुरू से जितना कुछ इंपॉर्टेंट वो सब कुछ पढ़ लेना चाहिए। तो स्टार्ट करता हूं मैं। आज मैं आपको सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन दूंगा आपके सब्जेक्ट का, ठीक है। जो सब्जेक्ट आप पढ़ने जा रहे हैं उसका इंट्रोडक्शन मैं देता हूं। क्या पढ़ने जा रहे हैं हम लोग इस क्लास में? हम लोग पढ़ने जा रहे हैं इंग्लिश, राइट। इंग्लिश क्या है? अगर विचार किया जाए तो English is just a language, is a common language. English क्या है भाई? लैंग्वेज है, भाषा है। जैसे दुनिया की तमाम दूसरी भाषाएं होती हैं वैसे ही इंग्लिश भी एक लैंग्वेज है, ठीक है। और अगर आपसे कभी यह कहा जाए कि लैंग्वेज क्या है, व्हाट इज अ लैंग्वेज, तो लैंग्वेज की एक सिंपल सी डेफिनेशन आप जो दे सकते हैं वो कुछ इस तरह से दे सकते हैं कि लैंग्वेज की डेफिनेशन क्या दे सकते हैं आप, कह सकते हैं अ मीडियम, मीडियम यानी माध्यम, a medium of exchanging आइडियाज। आइडिया यानी कि विचार। हमारे और आपके मन के जो विचार होंगे उनको एक्सचेंज यानी आदान प्रदान करने का माध्यम होता है लैंग्वेज, भाषा। ठीक है, तो सिंपल सी डेफिनेशन है कि विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है भाषा यानी कि लैंग्वेज। ठीक है, तो इंग्लिश क्या है भाई? एक लैंग्वेज है। और लैंग्वेज को जब हम थरली स्टडी करते हैं, यानी लैंग्वेज में उसे सही से कैसे बोला जाए या लिखा जाए, जब ये स्टडी करते हैं तो वो स्टडी ऑफ लैंग्वेज क्या कहलाती है? Study of language, study of language कहलाती है ग्रामर। ठीक है, ग्रामर की स्पेलिंग में भी ध्यान दीजिएगा, बहुत से लोग G R A double M E R लिखते हैं, that's a wrong spelling. Correct spelling is G R A double M A R, right. तो ग्रामर स्टडी ऑफ लैंग्वेज है, यानी कि भाषा का अध्ययन, इसे हिंदी में व्याकरण कहते हैं ग्रामर को, राइट। अब जैसा कि हमें पता चला कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, भाषा है, और भाषा क्या है? विचारों के आदान प्रदान का माध्यम। थोड़ा सा ध्यान दिया जाए तो भाषा बनती किससे है, इस पर विचार करना भी जरूरी है। भाषा बनती किससे है? देखिए, मैं अभी आपके सामने आया, थोड़ी देर जो कुछ भी हुई, मैंने आपसे कुछ विचार अपने शेयर किए, ठीक है ना, आप, आपके सामने कुछ आइडियाज अपने रखे, राइट। अब ये जो आइडियाज मैंने रखे तो मैंने किस माध्यम से रखे? भाषा के माध्यम से रखे। और भाषा के अंदर मैंने क्या किया? मैंने सेंटेंसेस बोले, राइट। आप समझिए, अगर मैं आता आपके सामने और मैं कह देता सुपर टेट इंग्लिश लैंग्वेज, तो कुछ समझ में आता? नहीं आता। समझने के लिए मुझे एक कंप्लीट सेंटेंस बोलना पड़ा, राइट। हर बार मैं एक कंप्लीट सेंटेंस बोल रहा था and you are getting my ideas, right. तो लैंग्वेज बनती किससे है? लैंग्वेज बनती है सेंटेंसेस से। अच्छा, जब सेंटेंसेस की बात आती है तो लैंग्वेज सेंटेंसेस बनती है, तो समझ में आ गया। सेंटेंसेस की डेफिनेशन अगर पूछ ले कोई तो क्या बताया जाएगा? लैंग्वेज की डेफिनेशन आपने देखा, अब सेंटेंस की डेफिनेशन समझिए। सेंटेंस की डेफिनेशन सिंपल सी होगी कि a group of words which makes a complete sense, यानी शब्दों का एक ऐसा समूह जो एक पूरा भाव दे कहलाता है सेंटेंस। ठीक है, अब शब्दों का समूह कैसा हो सकता है देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा कि वी लव We love our country, हम अपने देश से प्रेम करते हैं। ये एग्जाम्पल मैंने लिया, ठीक है। नाउ यू कैन काउंट कि यहां एक, दो, तीन, चार, फोर डिफरेंट वर्ड्स हैं और ये फोर डिफरेंट वर्ड्स को हमने ग्रामेटिकली यानी व्याकरण के अनुसार क्रम में रखा है, सीक्वेंस में रखा है, और ये सीक्वेंस में रखने के बाद हमें एक कंप्लीट सेंस दे रहे हैं। तो जब भी वर्ड्स का ग्रुप एक कंप्लीट सेंस देगा तो वो क्या कहलाएगा? Sentence. Hence it is a sentence, right? अगर मैं इसका ग्रामेटिकल ऑर्डर ऑल्टर कर देता हूं, चेंज कर देता हूं, मान लीजिए मैं लिख देता हूं आर लव कंट्री वी, ऐसा कुछ मैं लिख देता हूं। Even now we have four different words, right? But they are not grammatically arranged. व्याकरण के अनुसार अरेंज्ड नहीं है, क्रम में नहीं है। This is why we can not, we can not make a sentence with these group, with this group, right? तो इस ग्रुप के साथ सेंटेंस हम नहीं बना पाए, ये हमने ग्रामेटिकली अरेंज नहीं किया, राइट? ये सेंस भी नहीं दे रहा है, उल्टा सीधा सेंस देगा, राइट? तो वर्ड्स का ग्रुप में होना और ग्रामेटिकली अरेंज होना जरूरी है to make a sentence, right? Let us proceed, आगे बढ़ते हैं। तो ये बात समझ में आ गई कि सेंटेंस की डेफिनेशन क्या है, group of words which makes a complete sense. अब लैंग्वेज सेंटेंस से बनी और सेंटेंस की डेफिनेशन जब हमने देखा तो पता चला कि सेंटेंस किससे बने, वर्ड से। भाई ग्रुप ऑफ वर्ड्स ही तो है सेंटेंसेस, तो सेंटेंसेस किससे बने, वर्ड से, सिंपल सी बात। अब सेंटेंसेस वर्ड से बने तो ये भी जानना जरूरी है क्या वर्ड सिर्फ सेंटेंसेस ही बनाते हैं? नहीं, कई बार ये सारे वर्ड्स मिल करके कोई फ्रेज बनाते हैं और वो फ्रेज सेंटेंस का हिस्सा होता है। कई बार ये वर्ड्स क्लॉज बनाते हैं और वो क्लॉजेस सेंटेंस का हिस्सा होते हैं। तो जब भी आप सेंटेंस की डेफिनेशन पढ़ लें, सेंटेंसेस को समझ लें, तो आपको क्लॉज और फ्रेज को भी समझना जरूरी है, राइट? तो क्लॉज और फ्रेज को जब हम समझते हैं तो चलिए देखते हैं कि क्या है ये क्लॉज और फ्रेज। फ्रेज और क्लॉजेस का डिफरेंस, फ्रेजेस एंड क्लॉजेस का, ठीक है। तो देखिए मैं इसको इस तरह से लिखवा रहा हूं ताकि आप दोनों के बीच का डिफरेंस बहुत अच्छे से समझ सकें और माइंड में सेव करके रख सकें। फ्रेज, क्लॉज, ठीक है। फ्रेज की अगर बात किया जाए तो phrase is also a group of words, but इसमें और सेंटेंस में सबसे बड़ा फर्क क्या है, इसकी डेफिनेशन से समझेंगे। Phrase is a group of words, which makes an incomplete sense. क्या मतलब हुआ? सेंटेंस और फ्रेज की डेफिनेशन में एक ही चीज का अंतर है और वो है कंप्लीट, कंप्लीट एंड इनकम्प्लीट। यानी सेंटेंस ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड्स है जो कंप्लीट सेंस देगा, जबकि फ्रेज ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड्स है जो इनकम्प्लीट सेंस देगा। सेंस तो है लेकिन पूरा सेंस नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं कह देता हूँ ऑन द वॉल, दीवार पर, तो क्या आपको कोई सेंस मिल पा रहा है? नहीं। मैंने कह दिया इन द किचन, तो क्या कोई सेंस मिल पा रहा है? नहीं। या मैंने कह दिया बिहाइंड द डोर, दरवाजे के पीछे, क्या सेंस मिल पा रहा है? नहीं। लेकिन अगर आपने मुझसे सवाल पूछा कि ये घड़ी कहाँ पर रखूँ या घड़ी कहाँ है, तब मैंने कह दिया ऑन द वॉल, दीवार पर। Now you can have sense, right? इसी तरह से आपने पूछा माँ कहाँ है, कह दिया किचन में, सेंस मिल गया। आपने पूछा कि, अ, for example something is hidden, wiper कहाँ है, मैंने कहा बिहाइंड द डोर, दरवाजे के पीछे, राइट? तो you will get sense when there is a question और there is, there is some communication and after that we speak these phrases, right? तो आपको सेंस मिल जाएगा। But if we do not have any communication and we speak these phrases, you can never get a sense, right? बिना कम्युनिकेशन के आप इसका सेंस नहीं निकाल पाएँगे। इसका सेंस निकालने के लिए कुछ कम्युनिकेशन पहले होना जरूरी है। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं क्लॉज की। तो क्लॉज क्या है? देखा जाए तो क्लॉज कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं है, मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि ये किसी एक चीज का बदला हुआ नाम है। क्या है समझते हैं। A small sentence in a large sentence. किसी बड़े सेंटेंस में जो छोटा सेंटेंस होता है वो कहलाता है क्लॉज। बड़े सेंटेंस के अंदर छोटा सेंटेंस क्लॉज कहलाता है। For example, I am writing two sentences here, two different sentences. First sentence is he came here.
He came here. Okay, this is the first sentence. And the second sentence is he wanted to meet you. You can easily see there are two different sentences. दो अलग-अलग sentences हैं. He came here, वह यहाँ आया. He wanted to meet you, वह तुमसे मिलना चाहता था. Now, with a single conjunction, with a single word, because we make these two sentences a single sentence, right? Because लगाकर, एक वर्ड लगाकर दो सेंटेंसेस को एक बना दिया। अब आप इसका सेंस लेंगे, he came here because he wanted to meet you, वो यहाँ आया क्योंकि वह तुमसे मिलना चाहता था। तो सेंटेंस तो एक बन गया, लेकिन जो पहले अपने आप में सेंटेंसेस थे वो अब क्या कहलाएँगे? वो अब क्लॉज कहलाएँगे, वो अब सेंटेंस नहीं कहलाएँगे, राइट? तो सेंटेंस जब बड़ा हो जाता है तो उसके अंदर जो छोटे-छोटे वाले सेंटेंसेस होते हैं वो कहलाते हैं क्लॉज। अच्छा, क्लॉज और फ्रेज का एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। वो क्या होता है कि क्लॉज में जनरली आपको सब्जेक्ट प्लस वर्ब ये फॉर्म मिलेगी, जबकि फ्रेज में ये फॉर्म नहीं मिलेगी, सब्जेक्ट प्लस वर्ब वाली फॉर्म नहीं मिलेगी। Most of the phrases start with a preposition, right? लेकिन सब्जेक्ट प्लस वर्ब वाला मामला फ्रेज में कभी भी नहीं मिलेगा, इसे याद रखिएगा। ऑलराइट, तो ये तो एक जनरल इंफॉर्मेशन थी फ्रेज और क्लॉज को लेकर के, ठीक है। तो ये समझ में आया कि सेंटेंस वर्ड से बनते हैं, लेकिन ये वर्ड्स कई बार फ्रेजेस और क्लॉजेस भी बनाते हैं जो कि सेंटेंस का पार्ट होते हैं। क्लॉज सेंटेंस का पार्ट हुआ, देखा ही आपने। फ्रेजेस भी सेंटेंस के पार्ट हो सकते हैं या होते हैं, जैसे कि अब ये है ना ऑन द वॉल, तो आप सेंटेंस जब बोलेंगे complete, he decorated the clock on the wall, ठीक है, तो कंप्लीट सेंटेंस का हिस्सा बना ना फ्रेज। अब फिर से एक बार मैं इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन की तरफ आता हूं। भाई अगर सुपर टेट में आप एडमिशन लेना चाहते हैं और हमारी टीम के साथ जुड़ करके तैयारी करना चाहते हैं तो सिंपल सा प्रोसीजर है, आपको अपने WhatsApp पर जाना है, उसमें टाइप करना है E N T R Y entry S U P E R. मैं इसको थोड़ा सही से लिख देता हूं, थोड़ा ये इसमें आर समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको सिर्फ इतना टाइप करना है E N T R Y entry S U P R super T E T TET, super TET, ठीक। और इसे टाइप करके 9125423936 पर सेंड कर देना है, ठीक है।
या इसके अलावा नीचे जो भी नंबर्स चल रहे हैं उस पर फोन करके आप इंफॉर्मेशन भी ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं, हम वापस आते हैं अपने टेबल पर, अपनी लैडर पर। ये सीढ़ी है हमारी, इसे हमें चढ़ना है। यानी कि अगर हमें लैंग्वेज सीखना है तो पहले सेंटेंसेस सीखने होंगे, और सेंटेंसेस सीखना है तो पहले वर्ड सीखने होंगे, और वर्ड सीखना है तो पहले लेटर्स की बात होगी, तब वर्ड्स की बात होगी। ठीक है, तो लेटर्स की अगर बात किया जाए तो लेटर्स बहुत पढ़ने वाली चीज नहीं है, आप पढ़ते आए हैं, लेकिन फिर भी इसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो हमें जान लेना जरूरी है। वो क्या है, चलिए देखते हैं। लेटर्स की बात किया जाए तो देखिए, इंग्लिश में एक अल्फाबेट जो होता है, एक अल्फाबेट वो होता है इज इक्वल टू 26 लेटर्स। अच्छा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको अल्फाबेट और लेटर का डिफरेंस ही नहीं पता। ठीक है, बहुत से लोगों को सम-, लगता है कि दोनों एक ही चीज है, अल्फाबेट और लेटर एक ही चीज है। नहीं, अल्फाबेट एक्चुअली हिंदी में हम इसे कहते हैं वर्णमाला, राइट, और लेटर को हम हिंदी में कहते हैं अक्षर। तो ये नाम अलग है इसलिए क्योंकि काम भी अलग है, राइट। देखिए, अक्षर तो कोई भी हो सकता है। आपने फॉर एग्जांपल आपने ए लिख दिया, अक्षर है, आपने सी लिख दिया, अक्षर है, लेटर है, आपने एफ लिख दिया, लेटर है, आपने एन लिख दिया, लेटर है, राइट। लेकिन अल्फाबेट क्या है? वर्णमाला। माला कब बनती है? आप मोतियों की या फूलों की माला बनाएंगे तो एक मोती या एक फूल से तो माला नहीं बनेगी ना। आप उसे कई सारे फूल या कई सारे मोती एक धागे में पिरोकर जब एक साथ करेंगे तब माला बनेगी। उसी तरह से जब आप सारे लेटर सीक्वेंस में ए टू जेड पूरे लिखेंगे तब एक अल्फाबेट कहलाएगा, राइट। तो वर्णमाला मतलब एक अल्फाबेट, किसी एक लैंग्वेज का एक अल्फाबेट, ए टू जेड। और अल्फाबेट्स का मतलब क्या हो जाता है? अल्फाबेट्स का दो मतलब निकलता है। एक तो अलग-अलग भाषाओं के अलग-अलग वर्णमालाएं, यानी मान लीजिए कि आपने कोई एक बुक लिया जिसमें इंग्लिश के भी अल्फाबेट हैं, इंग्लिश का अल्फाबेट भी ए टू जेड भी लिखा है और हिंदी का भी अल्फाबेट है, आ से ज्ञा तक लिखा है, ठीक है। तो दो लैंग्वेज के अल्फाबेट्स हो गए। तो तब आप कह सकते हैं कि, uh, we have two alphabets in this book, इस किताब में हमारे पास दो अल्फाबेट्स हैं, तब आप ये कह सकते हैं। लेकिन अगर आपने एक ही भाषा के लिए अल्फाबेट्स वर्ड यूज कर लिया, दैट इज 100% रॉन्ग।
तो एक तो सेंस हो गया दो अलग अलग भाषाओं की वर्णमाला, और दूसरा अल्फाबेट्स का सेंस होता है भाषाएँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपने कह दिया ही नोज मेनी अल्फाबेट्स, तो इसका मतलब क्या हो गया, वह कई भाषाएँ जानता है, इस सेंस में हो गया, ठीक है। और वो भी वो भाषाएँ जानता है लिखने और पढ़ने में, तब अल्फाबेट्स बोला जाएगा, otherwise we can we can not say he knows many alphabets, अगर सिर्फ बोलना आता हो उसे तो, राइट। तो ये याद रखिएगा। तो अल्फाबेट, वर्णमाला, लेटर, अक्षर, एक अल्फाबेट में 26 लेटर्स हैं इंग्लिश के अंदर, ठीक है। और ये जो 26, अच्छा इसमें एक और एग्जांपल मैं देता हूं। मान लीजिए मैंने कहा there are five alphabets in, there are five alphabets in India, ठीक है। अब मैंने इंडिया वर्ड लिखा, इसको सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में इसलिए कर दिया, जब भी कभी आप ये दिखाना चाहते हैं कि इसको एज अ वर्ड हम यूज कर रहे हैं, इसके मेन सेंस से हम नहीं ले रहे हैं, तो आप उसे सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में रख देते हैं, ठीक है। तो कह रहे हैं इंडिया वर्ड जो है उसमें फाइव अल्फाबेट्स हैं, ये सेंटेंस कह रहा है। तो क्या ये सेंटेंस सही है? बिल्कुल नहीं। यहाँ पर ये जो अल्फाबेट्स का हमने यूज किया ये रॉन्ग हो गया। क्यों, क्यों रॉन्ग हो गया? क्योंकि ये जो फाइव हैं ये अल्फाबेट्स नहीं है, ये फाइव लेटर्स हैं, ठीक है। अल्फाबेट तो तब बनेगा जब ए से जेड तक लिखेंगे, तो ऐसा थोड़ी ना ए से जेड तक पाँच बार लिखा तब इंडिया बना, नहीं, लेटर्स फाइव है यहाँ पर। तो ये डिफरेंस हमेशा याद रखिएगा। अब बात करते हैं जब हम लेटर और अल्फाबेट्स की, तो हमने अभी अभी पढ़ा है कि एक अल्फाबेट यानी 26 letters in English language and we have divided them into two groups, ठीक है। 26 लेटर्स को हम दो ग्रुप्स में बांटते हैं। पहला ग्रुप कहलाता है वावल और दूसरा ग्रुप कहलाता है कॉन्सोनेंट। ओके, पहला ग्रुप वॉवल कहलाता है, दूसरा कॉन्सोनेंट कहलाता है। वॉवल को हिंदी में स्वर कहा जाता है, कॉन्सोनेंट को हिंदी में व्यंजन कहा जाता है। और सिंपल सी बात है कि स्वर यानी कि वॉवल हमारे पास इंग्लिश में सिर्फ पाँच हैं, ए ई आई ओ यू, और कॉन्सोनेंट हमारे पास 21 यानी 21 है, जो ए ई आई ओ यू को छोड़कर जितने भी बचे।
ठीक है, रेस्ट मतलब बाकी के, ठीक। तो 5 vowel A E I O U याद कर लीजिए, बाकी सारे जितने हैं वो सब कॉन्सोनेंट हैं। और एक चीज और समझिए कि वावल जो होते हैं ना वो मात्रा का काम करते हैं। जैसे मात्रा होता है ना हिंदी में, हिंदी में मात्राओं का काम क्या होता है, दो साउंड्स को जोड़ना, तो वही काम वावल इंग्लिश में करते हैं, ठीक है, साउंड्स को जोड़ने का काम करते हैं। अब ये तो बात समझ में आ गई कि 5 वावल एंड 21 कॉन्सोनेंट, लेकिन एक क्वेश्चन और पूछा जा चुका है टेट के ही पेपर में, और वो क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कितने साउंड्स, साउंड्स को लेकर के पूछा गया है। तो आपको बता दूं कि ये 26 लेटर्स 44 साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं। कितने साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं? 44 साउंड्स। और ये जो 44 साउंड्स हैं इनमें से 20 साउंड्स आपके हो गए वावल एंड 24 साउंड्स हो गए कॉन्सोनेंट, राइट। तो ये 20 vowel sounds and 24 consonant sound. और आई थिंक क्वेश्चन कुछ ऐसा ही था कि how many vowel sounds are there, ठीक है, तो उसका आंसर होना था 20, राइट। तो ये याद रखिएगा। तो अल्फाबेट यानी वर्णमाला जिसमें 26 लेटर्स होते हैं, 26 लेटर्स के दो part, vowel consonant, vowel 5 consonant 21, A E I O U vowel. और साउंड्स की बात करें तो 26 लेटर्स से 44 साउंड्स होते हैं, और ये 44 साउंड्स में 20 साउंड्स वावल के हैं एंड 24 साउंड्स कॉन्सोनेंट के हैं, राइट। तो ये एक जनरल इंफॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। अब इतनी बात जब हमने किया तो हमें एक और बात अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि लेटर को लेकर के तो हमने एक दिन में थोड़ा सा समय देकर के लेटर के बारे में जो क्वेश्चंस आ सकते थे उस पर काम कर लिया, ठीक है। पर जब हम वर्ड्स की तरफ आते हैं, लेटर सीखने के बाद वर्ड्स की तरफ आते हैं, तो वर्ड्स हमारे लिए कहीं ना कहीं एक चैलेंज बनता है, ठीक है। और वर्ड्स का चैलेंज एक ऐसा है जिसको आप पूरी तरह से ब्रेक क्लोज टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि हमारे पास इंग्लिश लैंग्वेज में ऑलमोस्ट 30 लाख वर्ड्स जो जनरल हैं वो हैं, उसके अलावा भी कितने ऐड होते जाते हैं, राइट। तो इतने सारे वर्ड्स याद किसी को नहीं होते हैं और, uh, क्लोज टू इम्पॉसिबल है याद करना, ठीक है। पर अपनी जरूरत भर के वर्ड्स जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो हमें याद करना जरूरी है, ठीक है। वर्ड्स को लेकर के मैं बहुत ज्यादा आपको अनॉय नहीं करूंगा, लेकिन मैं इंपॉर्टेंट वर्ड्स के पीडीएफ जरूर भेजूंगा जिसको आप याद करना शुरू कर लेंगे। और इंपॉर्टेंट वर्ड्स में सबसे पहले हम लोग वर्ब को लेकर के शुरू करेंगे कि वर्ब में हमें क्या-क्या याद करना चाहिए, क्योंकि वर्ब से हमारे सेंटेंसेस भी बनने हैं, ठीक है। तो कुछ जनरल वर्ड्स तो मैं ही यूज करा दूंगा, उनको हम लोग देखते चलेंगे। तो वर्ड्स याद करने का काम है, उसमें मुझसे ज्यादा आपको मेहनत करनी होगी। हाँ, ये जरूर है कि मैं अपने सेंटेंसेस में न्यू वर्ड्स के जो जनरली लोग नहीं यूज करते उनको यूज करने का, का प्रयास करूंगा ताकि आप नए-नए वर्ड्स सीखते जाएं। ठीक, फिर बात करते हैं सेंटेंसेस की। तो सेंटेंसेस का फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपको सेंटेंसेस का, का फॉर्मेशन नहीं आता तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे इंग्लिश में, क्योंकि चाहे वो पैसेज सॉल्व करने का हो, आपको सेंटेंसेस का फॉर्मेशन आना चाहिए, चाहे उसमें स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस हो, अगर सेंटेंस का फॉर्मेशन नहीं आता तो नहीं कर सकते, फिल इन द ब्लैंक्स हो या कुछ भी हो, you must know the formation of sentences. तो सेंटेंसेस की भी बात कर लेते हैं आज थोड़ी सी, ठीक है। सेंटेंसेस की जब हम बात करते हैं तो अभी डेफिनेशन तो हमने पढ़ लिया कि सेंटेंसेस ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं जो कंप्लीट सेंस देते हैं। अब बात करते हैं कि सेंटेंस के काइंड्स कितने होते हैं, कितने काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस हैं जो हमें पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस की बात किया जाए तो there are 5 kinds of sentences. कुछ लोग 4 मानते हैं, ये इसलिए मैं बता दूं कि अगर आपके ऑप्शन में 5 नहीं है तो आप 4 भी लिख सकते हैं। अगर आपसे पूछा गया how many kinds of sentences are there, तो आपके ऑप्शन में अगर 5 नहीं है तो आप 4 भी लिख सकते हो, और अगर 5 है तो आपको 5 ही लिखना है, राइट। तो 5 काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस होते हैं, जिनमें से पहला काइंड कहलाता है असर्टिव। पहला काइंड क्या कहलाता है भाई? असर्टिव, ठीक है। असर्टिव वर्ड जो है, अब देखिए यहां पर हम लोग वर्ड्स की भी तैयारी करते चलेंगे। असर्टिव वर्ड बनता है असर्ट से। किससे बनता है भाई? असर्ट से। असर्ट की मीनिंग होती है बताना या सुनाना। तो जब असर्ट की मीनिंग हो गई बताना या सुनाना, तो असर्टिव क्या हो गया? असर्टिव वो हो गया जिसमें बताया या सुनाया जाए। तो ऐसा सेंटेंस जिसे पढ़कर या सुनकर आपको लग रहा है कि आपको कुछ बताया जा रहा है, ठीक है। सेंटेंस पढ़कर या सुनकर लग रहा है कि आपको कुछ बताया जा रहा है, तो समझ लीजिए कि वो क्या है, वो एक असर्टिव सेंटेंस है। अच्छा, असर्टिव के और भी नाम है, और नाम जानने की जरूरत क्या है? जरूरत यह है कि आपसे क्वेश्चन किसी भी नाम को लेकर के किया जा सकता है, इसलिए आपको सारे नाम पता होने चाहिए, ठीक है। तो असर्टिव का एक नाम नरेटिव भी है। क्या है भाई?
नरेटिव। ठीक, नरेटिव क्यों है? क्योंकि हमने अभी जो पढ़ा यहाँ पर, यहाँ पर कि असर्टिव का मतलब बताना या सुनाना होता है, तो असर्ट, सॉरी, असर्ट का मतलब बताना या सुनाना होता है, तो असर्ट का एक सिनोनिम नरेट है, ठीक है, इसकी भी मीनिंग बताना या सुनाना होता है, राइट। अब वापस आते हैं, हम्म, तो असर्टिव को इसीलिए नरेटिव भी कहते हैं, असर्टिव को डिक्लेरेटिव भी कहते हैं। डिक्लेरेटिव क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारे पास ये जो वर्ड्स हैं असर्ट या नरेट, इनका एक सिनोनिम डिक्लेयर भी है। डिक्लेयर की अगर एकदम फैक्चुअल, अ, मीनिंग पर हम जाएँ तो डिक्लेयर की मीनिंग होती है घोषित करना, लेकिन घोषित करना भी तो बताना ही होता है ना, घोषित करना भी तो बताना ही होता है। तो डिक्लेयर मतलब घोषित करना यानी बताना। तो असर्टिव को नरेटिव भी कहते हैं, डिक्लेरेटिव भी कहते हैं, और क्या कहते हैं चलिए देखते हैं। और कहते हैं स्टेटमेंट। अब इसे स्टेटमेंट क्यों कहते हैं? स्पेलिंग थोड़ा सा मैंने गलत कर दिया, मैं सही कर रहा हूं, give me a moment. Okay, इसे स्टेटमेंट भी कहते हैं, राइट। और स्टेटमेंट क्यों कहते हैं? क्योंकि इन्हीं वर्ड्स की, इन्हीं वर्ड्स का एक सिनोनिम स्टेट भी होता है, जिसका सेंस निकलता है कथन करना, ठीक है। तो कथन करना भी कहना या बताना या सुनाना ही तो होता है, राइट। एक स्टेट होता है राज्य वाला, और ये स्टेट वर्ब है जिसकी मीनिंग है कथन करना यानी कि बताना या सुनाना। तो इसमें भी बताना या सुनाना ही आ रहा है, इसका मतलब स्टेटमेंट भी वही हो गया जिसमें बताया या सुनाया जाए, ठीक है। इसे आप इंफॉर्मेटिव भी कह सकते हैं। अब ये वर्ड मैं अलग से नहीं लिखाऊँगा क्योंकि इन्फॉर्म बहुत कॉमन वर्ड है। इन्फॉर्म मतलब होता है किसी को सूचित करना, तो इन सेंटेंसेस में बताया सुना करके सूचित ही किया जाता है, तो इसीलिए इसको इंफॉर्मेटिव भी कहते हैं, ठीक है। तो ये जनरल नाम है जिनसे इसे जाना जाता है, ठीक है। Narrative, declarative, statement, assertive, informative, right. अब नाम इतने हैं, इनके नाम के बाद आपको जानना चाहिए कि इनके भी दो टाइप्स होते हैं, ठीक है। काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस 5 होते हैं, जिनमें पहला काइंड ये है, और इस पहले काइंड के भी दो टाइप्स होते हैं, और वो दो टाइप्स क्या है? पहला टाइप है हमारा अफर्मेटिव। क्या है भाई? अफर्मेटिव। और दूसरा टाइप है हमारा नेगेटिव।
When we talk about affirmative and negative, तो ये वर्ड्स कहां से लिए गए हैं इसको भी देख लेना चाहिए ताकि वर्ड्स भी तैयार होते जाएं। एक वर्ड है हमारे पास अफर्म। क्या है भाई? अफर्म। अफर्म की हिंदी मीनिंग होती है हां कहना या हामी भरना जिसे हम कहते हैं, ठीक है। और एक वर्ड है हमारे पास निगेट। निगेट की हिंदी मीनिंग होती है ना कहना या नकारना। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे कम्युनिकेट कर रहा हूं और मैं कह रहा हूं when I asked him if he smokes he negated. जब मैंने उससे पूछा क्या तुम स्मोकिंग करते हो, धूम्रपान करते हो, तो उसने नकार दिया, ही निगेटेड, राइट। या उसने हामी भर दी, हां कह दिया, ही अफर्म्ड, राइट। तो ऐसे यूज होते हैं ये वर्ड्स। तो से यस का, से यस का सिनोनिम है अफर्म, राइट, और से नो का सिनोनिम है निगेट, ठीक है। तो अफर्मेटिव और नेगेटिव क्या हो गए, इन्हीं वर्ड से हम समझ सकते हैं। अफर्मेटिव वो हो गया जो हां में हो, जरूरी नहीं इसमें हां लिखा हो, लेकिन सेंटेंस ना में नहीं हो, <clears throat> सेंटेंस में ना नहीं जैसे वर्ड्स नहीं होते हैं तो वो हां में माना जाता है, ठीक है। तो अफर्मेटिव वो है जो हां में हो और नेगेटिव वो है जो ना में हो, सिंपल। तो असर्टिव वो है जिसमें बताया जाए, और अगर बताया जा रहा है हां में तो असर्टिव का अफर्मेटिव हो गया, और बताया जा रहा है ना में तो असर्टिव का नेगेटिव हो गया, राइट। फॉर एग्जाम्पल, आपने कह दिया कि वह तुम्हें जानता है, राइट। इंग्लिश में कह दिया ही नोज यू, वह तुम्हें जानता है। तो इसमें कोई बात बताई जा रही है और हां में बताई जा रही है, इसका मतलब ये असर्टिव का अफर्मेटिव है। और यहां एग्जाम्पल लिया, वह उसे नहीं जानता है, इंग्लिश में ही डजंट नो हिम, राइट। तो यहां बात नहीं में बताई जा रही है, तो असर्टिव का नेगेटिव हो गया, सिंपल, राइट। तो इस तरह से काइंड्स ऑफ सेंटेंस आपको जानना और समझना जरूरी होता है, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, रिमाइंड करा दूं कि एंट्री सुपर टेट लिख करके 9125423936 पर WhatsApp करना है या नीचे चल रहे नंबर पर कॉल करके जानकारी लेनी है अगर सुपर टेट में एडमिशन लेना चाहते हैं आप target with alok में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और बात करते हैं नेक्स्ट काइंड की। तो असर्टिव हो गया, असर्टिव के बाद हमारा नेक्स्ट काइंड जो है दैट इज कॉल्ड इंट्रोगेटिव। बहुत सारे लोग तो इस वर्ड का सही प्रोनाउंसिएशन ही नहीं जानते हैं। कुछ कहते हैं इंट्रोगेटिव, कुछ कहते हैं इंटेरोगेटिव, कुछ पता नहीं क्या, कुछ पता नहीं क्या, ठीक है। But the correct pronunciation is interrogative, interrogative, right, interrogative. तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस की अगर बात किया जाए तो इंट्रोगेटिव वर्ड जो बनता है, अभी हम यहां पर वर्ड्स अपने लिखते चल रहे हैं ना, तो इंट्रोगेटिव वर्ड जो बनता है वो बनता है इंटेरोगेट से। इंटेरोगेट वर्ड की मीनिंग होती है पूछना या पूछताछ करना। तो पूछना या पूछताछ करना एक ही बात है। तो इंटेरोगेट की मीनिंग होती है पूछना या पूछताछ करना। इसका मतलब यह है कि ये जो हमारा इंट्रोगेटिव है वो ऐसे वाक्य हुए जिनमें कुछ पूछा जाए, ठीक है, जिनमें पूछा जाए, और जिनमें पूछा जाए उसे हम क्वेश्चन भी तो कह सकते हैं। तो इंट्रोगेटिव को हम क्वेश्चन भी कह सकते हैं, ठीक, ओके। अब ये जो इंट्रोगेटिव है, क्वेश्चन है, ये दो तरह के होते हैं, ठीक है। पूछा में बड़ा ऊ लगेगा, ओके। तो ये दो तरह के होते हैं, एक होता है सिंगल इंट्रोगेटिव और दूसरा होता है डबल इंट्रोगेटिव। सिंगल इंट्रोगेटिव ऐसे प्रश्न होते हैं जिनका उत्तर हाँ या ना में दिया जा सकता है। तो आप कह सकते हैं कि सिंगल इंट्रोगेटिव वो हो गए जो can be replied in yes और नो, हाँ या ना में जवाब दे सकें, जिसका ऐसा उत्तर, ऐसा प्रश्न जिसका उत्तर हाँ या ना में दिया जा सके। और डबल इंट्रोगेटिव वो होता है जिसका उत्तर हाँ या ना में नहीं दे सकते हैं, बल्कि can be replied in an assertive sentence, इसका उत्तर आप असर्टिव सेंटेंस बोलकर देते हैं। तो पहली पहचान तो ये है। दूसरी पहचान क्या है कि ये हिंदी में, हिंदी में हमेशा क्या से शुरू होते हैं, क्या से आरंभ, ठीक है।
और इंग्लिश में ये हमेशा start starts with a helping verb, helping verb से शुरू होते हैं। हिंदी में हमेशा क्या से शुरू होते हैं और इंग्लिश में हमेशा हेल्पिंग वर्ब से शुरू होते हैं। जैसे आपने कहा क्या वह बीमार है, तो नाउ यू कैन सी कि इसमें ये क्या से शुरू हो रहा है, ठीक है। इंग्लिश में हेल्पिंग वर्ब से शुरू करेंगे, वैसे यहां पर इज जो है एज अ मेन वर्ब यूज हो रही है, पर आप कह सकते हैं जो ऑक्सिलरीज की तरह यूज होती है उनसे ही हम शुरू करेंगे, ठीक है। तो इज ही सिक या इल या अनवेल, राइट, ऐसा कुछ लिख सकते हैं। तो अब आप देख रहे हैं कि क्या से शुरू हो रहा है, यहां इज से शुरू हो रहा है। और दूसरी बात, ये ऐसा प्रश्न है जिसका उत्तर आप यस या नो में दे सकते हैं। आप कहेंगे अगर वो बीमार है तो आप कहेंगे यस, और अगर नहीं है तो आप कह देंगे नो। डबल इंट्रोगेटिव का क्या है? डबल इंट्रोगेटिव में पहचान हिंदी में यह होती है कि सेंटेंस के बीच में, बीच में प्रश्न शब्द आते हैं। प्रश्न शब्द क्या हो गए? कौन, कब, कैसे, क्या, कहां, ये सब प्रश्न शब्द है। और इंग्लिश में क्या पहचान है? इंग्लिश में पहचान है कि ये क्वेश्चन वर्ड से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। इंग्लिश की पहचान मैं इंग्लिश में लिखता हूं, begin begins with a question word, यानी प्रश्नवाचक शब्द से आरंभ होते हैं, ठीक है। हिंदी में बीच में प्रश्न शब्द आता है और इंग्लिश में प्रश्न शब्द से ही शुरू होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने कह दिया वह कहां रहता, वह कहां रहता है, ठीक है। तो वह कहां रहता है जब आपने पूछा, इंग्लिश में आपने कह दिया वेयर डज ही लिव, ठीक। तो हिंदी में बीच में कहां आ रहा है और इंग्लिश में वेयर से शुरू हो रहा है। यह है डबल इंट्रोगेटिव की पहचान। और इसका उत्तर आप हाँ या ना में नहीं दे सकते। अगर आपसे कोई पूछ रहा वह कहां रहता है तो आप थोड़ी कहेंगे हाँ या नहीं, आपको उत्तर देना पड़ेगा। और पूरा असर्टिव सेंटेंस में वह सिविल लाइंस में रहता है। अच्छा, ये आपको बचपन में सिखाया भी जाता है कि अगर आपसे कोई पूछता है कि व्हाट इज योर नेम, तो सिर्फ नाम मत बताइए, उसे कंप्लीट सेंटेंस दीजिए, माय नेम इज, है ना। तो ये इसीलिए सिखाया जाता है कि डबल इंट्रोगेटिव का उत्तर आपको असर्टिव सेंटेंस में देना होता है, ठीक। This is the second kind of sentence. बात करते हैं अब हम नेक्स्ट यानी कि थर्ड काइंड की। थर्ड काइंड ऑफ सेंटेंस क्या है, चलिए देखते हैं।
Third kind of sentence is imperative. Imperative, imperate word English में है नहीं, इसलिए मैं नहीं लिखाऊंगा। वैसे इम्परेट का मतलब होता है किसी से कुछ करवाना और लैंग्वेज में किसी से कुछ करने को कहना, कहने वाले सेंटेंसेस इंपेरेटिव होते हैं। आप किसी से कुछ करने को कह सकते हैं उसे ऑर्डर देकर, उसे कमांड करके, ठीक है, उससे रिक्वेस्ट करके, ठीक, या उसे सजेस्ट करके, या उसे एडवाइस करके, एडवाइस देकर, या उसे प्रस्ताव देकर, ठीक है, इतनी तरह के ये होते हैं, राइट। अब ऑर्डर, कमांड, रिक्वेस्ट, सजेस्ट या कह लीजिए सजेशन या एडवाइस या प्रपोजल टाइप। यहां मुझे सजेशन लिखना चाहिए क्योंकि मैंने आगे भी नाउन्स लिखे हैं सारे, ठीक है, तो जब सारे नाउन्स हैं तो इसको भी नाउन बनाना पड़ेगा। तो order, command, request, suggestion, advice, proposal type, ये सेंटेंसेस इंपेरेटिव कहलाते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं इसे सजेशन बोल रहा हूं, थोड़ा हो सकता है किसी को सुनने में अजीब लगे क्योंकि most of the people pronounce it suggestion, ज्यादातर लोग इसे सजेशन कहते हैं, सजेशन, उन्होंने सजेशन दिया। This is not suggestion, this is suggestion, right. और इसकी एक छोटी सी ट्रिक है, वो मैं बता देता हूं, आगे प्रोनाउंसिएशन गड़बड़ मत करिएगा। याद रखिए, जब भी टी आई ओ एन या टी आई ए एन के ठीक पहले एस हो, ठीक है, तो टी आई ओ एन को चन पढ़ते हैं, च न चन, राइट। जैसे सजेशन, क्रिश्चन, डाइजेस्चन, डाइजेस्चन को भी बहुत से लोग कह देते हैं डाइजेशन, ठीक है, तो डाइजेस्चन, सजेशन, क्रिश्चन। और अगर आपको मुझ पर भी डाउट हो तो आप खुद ऑनलाइन डिक्शनरी में ये वर्ड सर्च करिए और उसका साउंड, उसका प्रोनाउंसिएशन सुन लीजिए। और अगर कोई ये कहता है कि ये इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन है, इंडियन नहीं है, तो उनको बता दीजिए कि अगर मैं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी इंडियन वर्जन खोलता हूं तो उसमें वही प्रोनाउंसिएशन बता रहा है जो इंडिया के लिए है, और इंडिया में भी ब्रिटिश इंग्लिश ही चलती है, ठीक है ना, इंडिया ने अपनी इंग्लिश नहीं बनाई है, राइट। तो ये बता दीजिए उसे, क्योंकि बहुत से लोग कंफ्यूज करते हैं, जिन्हें पता नहीं होता वो दूसरों को भी कंफ्यूज करते हैं। तो you can easily look for it, right. तो ये सजेशन है, एस टी आई ओ एन या एस टी आई ए एन में एस का साउंड अलग रहेगा, टी आई ओ एन या टी आई ए एन को चन पढ़ेंगे, सजेशन, क्रिश्चियन, डाइजेशन, राइट। लेकिन अगर एस ना हो तब टी आई ओ एन या टी आई ए एन को शन पढ़ेंगे, जैसे नेशन, स्पेकुलेशन, हैलुसिनेशन, राइट, तब इसे शन पढ़ेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब जब इंपेरेटिव पढ़ा रहा हूं तो यहां पर ऑर्डर और कमांड का अंतर सबसे पहले समझ लीजिए। ऑर्डर जो होता है वो जनरल होता है, कोई भी किसी को भी दे सकता है, जनरली बड़े छोटों को देते हैं। और कमांड जो होता है वो प्रोफेशनल होता है, यानी प्रोफेशन से जुड़ा हुआ, ऑफिशियल कह लीजिए। आप कंप्यूटर को जो देते हैं वो कमांड देते हैं, ऑर्डर नहीं देते हैं, क्योंकि वो आपके प्रोफेशनल वर्क को करता है और वो इतना प्रोफेशनल होता है कि जो उसको कमांड मिलेगा वही करेगा, ठीक है। दूसरी बात यह है कि कोई सीनियर अपने जूनियर को काम से रिलेटेड कोई बात कहता है तो वो कमांड होगा, ऑर्डर नहीं होगा, ठीक है। फिर रिक्वेस्ट और सजेशन में क्या, सॉरी रिक्वेस्ट तो अलग चीज है, सजेशन और एडवाइस में क्या अंतर है? सजेशन हो गया सुझाव, कोई भी किसी को भी दे सकता है, आप मुझे दे सकते हैं, आप अपने बड़ों को दे सकते हैं, बड़े छोटों को दे सकते हैं, दोस्त आपस में एक दूसरे को दे सकते हैं। लेकिन एडवाइस क्या है? एडवाइस है सलाह, और सलाह हर कोई किसी को नहीं देता, सलाह बड़े छोटों को देते हैं, छोटे बड़ों को नहीं देते। डॉक्टर पेशेंट को देता है, फिर वहां छोटा बड़ा नहीं देखा जाता। डॉक्टर पेशेंट और एडवोकेट क्लाइंट, इनमें छोटा बड़ा नहीं देखा जाता। डॉक्टर पेशेंट को एडवाइस देगा, एडवोकेट क्लाइंट को एडवाइस देंगे, ठीक है। लेकिन ऐसे जनरली बड़े छोटों को एडवाइस देंगे, छोटों को बड़े, छोटे बड़ों को एडवाइस नहीं दे सकते, ठीक। तो इसे याद रखिएगा, छोटे बड़ों को सजेशन देते हैं। प्रपोजल प्रस्ताव है, करो तो ठीक है, नहीं करो तो कोई बात नहीं, चलो ऐसा करते हैं, ठीक। तो इंपेरेटिव सेंटेंस ये होते हैं। और सबसे खास बात इंपेरेटिव सेंटेंस की क्या होती है कि इसमें नोट कर लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि इसका जो सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट यानी मेनली जिसके बारे में बात हो रही है या जो कार्य करता है, ठीक है। तो इसका सब्जेक्ट जो होता है इज ऑलवेज यू, इसका सब्जेक्ट हमेशा यू होता है, ठीक है, बट नॉट मेंशन्ड, लेकिन उसे लिखा या बोला नहीं जाता, ठीक। इसका एक टाइप ऑफ और होता है जिसका सब्जेक्ट जरूरी नहीं है कि यू हो, कोई और भी हो सकता है। वो टाइप होता है जिसमें शुड, मस्ट, ऑट टू का यूज होता है, ठीक है। वो इंपेरेटिव सेंटेंस की कैटेगरी में आता है, शुड, मस्ट, ऑट टू वाला। उसका सब्जेक्ट सिर्फ यू के अलावा दूसरा भी हो सकता है। बाकी इसके जो दो टाइप्स हैं, जो मेन वर्ब से शुरू होता है या डोंट, ऑलवेज, नेवर, इनसे शुरू होता है, आ, या फिर लेट से शुरू होता है, उनका सब्जेक्ट यू ही होता है, पर लिखा या बोला नहीं जाता। ठीक, तो ये बात इंपेरेटिव की हो गई। इंपेरेटिव को और डिटेल से पढ़ेंगे, अभी तो सिर्फ काइंड्स हम समझ रहे हैं कि किसके क्या काइंड्स हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम फोर्थ काइंड की, जिसे हम कहते हैं exclamatory. Exclamatory, right. Exclamatory word हमारा सिंपल सा एक वर्ड है जिससे आता है, और वो सिंपल सा वर्ड क्या है? सिंपल सा वर्ड है हमारा एक्सक्लेम। एक्सक्लेम का हिंदी अर्थ होता है भाव व्यक्त करना, ठीक है। तो जब भी कोई भाव व्यक्त करता है तो वो एक्सक्लेम करता है, ठीक है। तो जब एक्सक्लेम की मीनिंग ही हो गई भाव व्यक्त करना, तो एक्सक्लेमेटरी कौन से सेंटेंसेस हो गए? जिनमें भाव व्यक्त हो। सिंपल सी बात है, जिनमें, जिनमें भाव व्यक्त हो, राइट। देखिए मैंने आपको असर्टिव के टाइप्स बताए, इंट्रोगेटिव के टाइप्स बताए, इंपेरेटिव के नहीं बताए। इंपेरेटिव के तीन टाइप्स होते हैं, मैंने उसे इसलिए नहीं बताया कि उसमें बहुत डिटेल में जाना पड़ेगा, ठीक है। तो जब इंपेरेटिव को पढ़ाऊंगा स्पेशली, तब उनके उन टाइप्स को मैं रिवील करूंगा। अब एक्सक्लेमेटरी की बात करें तो जिनमें दो, जिनमें भाव व्यक्त हो, इनके भी दो टाइप्स होते हैं। एक टाइप होता है यूजिंग एन इंटरजेक्शन। अब ये इंटरजेक्शन क्या है, जब मैं आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच का, अ, इंट्रोडक्शन दूंगा तब आप इंटरजेक्शन समझेंगे। अभी ऐसे समझ लीजिए, इंटरजेक्शन वो शब्द हैं जो भाव व्यक्त करते हैं, हर्रा, अलास, यिप्पी, वाव, ये सब इंटरजेक्शन है। तो एक तो एक्सक्लेमेटरी वो होता है जो इंटरजेक्शन के यूज से बनता है, और एक एक्सक्लेमेटरी होता है जो यूजिंग व्हाट और हाउ से, व्हाट या हाउ के यूज से बनता है। फॉर एग्जाम्पल आपने कह दिया हर्रा आई विन, हर्रा मैं जीत गया, या आपने कह दिया व्हाट अ डे, क्या दिन है, ठीक। तो ये यूजिंग एन इंटरजेक्शन है और ये यूजिंग व्हाट है। हाउ से भी बनता है, जैसे आपने किसी का कोई काम देखा और आपने कहा हाउ स्टूपिड, कितना मूर्ख है, राइट। अच्छा, इसमें लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क आता है और यहां इंटरजेक्शन के बाद आता है। ये फोर्थ काइंड है हमारा सेंटेंस का। आगे बढ़ते हैं, लास्ट काइंड देखते हैं, और लास्ट काइंड देखकर आज की क्लास, आज का लेक्चर यहीं पर ओवर करेंगे काइंड्स ऑफ सेंटेंस के बाद। अगली क्लास में मैं आपको introduction to parts of speech बताऊंगा, क्योंकि ये सेंटेंस जिन वर्ड्स से बन रहे हैं वो वर्ड्स की, अ, स्टडी भी जरूरी है। तो लास्ट काइंड मैं बताऊंगा, उससे पहले इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन एक बार फिर से शेयर कर दूं। आपको WhatsApp पर एंट्री सुपर टेट ये लिखना है और लिख करके 9125423936 पर सेंड कर देना है सुपर टेट में एडमिशन लेने के लिए, या फिर नीचे जो स्क्रॉलिंग में नंबर्स चल रहे हैं उस पर फोन कर सकते हैं जानकारी लेने के लिए। ठीक है, लास्ट काइंड हम लोग देखते हैं सेंटेंस का। लास्ट काइंड है हमारा ऑप्टेटिव। कई बार ये ऑप्टेटिव को भी लोग इंपेरेटिव में ही काउंट करते हैं, इसलिए उनका मानना होता है कि चार ही काइंड, काइंड होते हैं, फोर काइंड्स होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन में अगर फाइव आएगा तब तो आप फाइव काइंड्स बताएंगे, वरना आप फोर भी बता सकते हैं। तो ऑप्टेटिव क्या होते हैं? ऑप्टेटिव सिंपली आपके ब्लेस, कर्स और विश टाइप होते हैं, यानी जिसमें दुआ बद्दुआ कामना की जाए वो होते हैं आपके ऑप्टेटिव सेंटेंसेस। इनके भी दो टाइप्स होते हैं, एक होता है जनरल, जनरल ब्लेस, कर्स और विश, और दूसरा होता है अनफुलफिल्ड डिजायर, यानी अपूर्ण इच्छा। ठीक है, तो जनरल वाले जो होते हैं वो क्या होते हैं देखते हैं। जैसे आपने कह दिया ईश्वर हमें ज्ञान दे, ठीक है, तो ये जनरल एक विश हो गई। इंग्लिश में कहेंगे may God give us knowledge, ईश्वर हमें ज्ञान दे, may God give us knowledge, simple. ठीक है, और अनफुलफिल्ड डिजायर वाला क्या होता है, जिसमें आप कोई ऐसी इच्छा व्यक्त करें जो पूरी नहीं हुई है और आप सेंटेंस में भी बता रहे हैं कि इच्छा थी और पूरी नहीं हुई। तो आपने जैसे कह दिया काश वह मेरा मित्र होता, काश वह मेरा मित्र होता, यानी ये आपकी इच्छा थी और पूरी नहीं हुई, तो इसे कहते हैं अनफुलफिल्ड डिजायर का केस। इंग्लिश में कैसे बनाते हैं, मैंने लिख दिया ओ that he, he were my friend. ठीक है, तो ये अपूर्ण इच्छा है। अच्छा, यहां पर ये जो वर लिखा है मैंने ही के साथ, हो सकता है ये आपको चौंकाए, क्योंकि सिंपल पास्ट में और पास्ट कंटिन्यूअस में वॉज नाम का भी एक वर्ड होता है, ठीक है, और सिंपल पास्ट या पास्ट कंटिन्यूअस में ही, शी, इट और singular third person singular subject में he, she, it singular noun या प्रोनाउन के साथ आप वॉज लगाते हैं, यानी ही के साथ वॉज लगता है सिंपल पास्ट या पास्ट कंटिन्यूअस में, पर यहाँ मैंने वर लगाया है। क्यों? क्योंकि ये अनफुलफिल्ड डिजायर का केस है, ऑप्टेटिव का केस है, और इसमें वॉज का एग्जिस्टेंस होता ही नहीं है। इसमें सब्जेक्ट कुछ भी हो सबके साथ वर ही लगता है, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, जब मैं पढ़ाऊंगा तो ये सारी चीजें और भी क्लियर हो जाएंगी। तो ये मैंने आज आपके साथ जनरल इंफॉर्मेशन जो सब्जेक्ट को लेकर थी वो डिस्कस किया है, और अगली क्लास में मैं पार्ट्स ऑफ स्पीच डिस्कस करूंगा, क्योंकि इन सबसे क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चंस आ भी चुके हैं, ठीक है। और, अ, हमें मैक्सिमम ये प्रयास करना है कि ये जितना कुछ हम पढ़ते जाएं, ये सब रिवाइज करते जाएं, भले ही वीडियो दो बार देखनी पड़े, रिवाइज करते जाएं, भूले नहीं। और जहां जरूरत पड़े आपको आप नोट्स बनाइए, बाकी हम भी जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं उनके पीडीएफ तो देंगे ही, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफी है। जाते जाते लास्ट टाइम बताता जाऊं, अगर आप सुपर टेट की तैयारी करने के लिए हमारा साथ चाहते हैं तो सिंपल सा प्रोसीजर है एडमिशन का। आपको एंट्री सुपर टेट टाइप करना है, 9125423936 पर WhatsApp करना है या फिर नीचे चल रहे नंबर्स पर फोन करके इंफॉर्मेशन लेना है। मैं हमजा हसनी अब चलता हूं और नेक्स्ट क्लास में हम फिर मिलेंगे। गुड बाय, जय हिंद।